हर हर महादेव मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। मेरे चमत्कारी उपाय, ज्योतिष, वास्तु, तंत्र मंत्र, दैनिक राशिफल, व्रत त्योहार, वैदिक पूजा पाठ के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय आपसे मिस ना हो जाए। परेशान बिल्कुल भी ना हो, जीवन में यदि समस्याएं हैं तो शास्त्रों में उसका समाधान भी है।
नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 2 अक्टूबर के पंचांग राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2077 मास चल रहा है आश्विन का, तिथि कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा की तिथि है, शुक्रवार का दिन है, नक्षत्र है रेवती, योग है ध्रुव और करण है बालव। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए आपके जो पुराने मित्र थे जिनके साथ संबंध थोड़ा खराब हो गए थे या कोई रिश्तेदार जिनके साथ संबंध तनावपूर्ण हो गए थे, आज आपके संबंध उनके साथ पुनः एक बार मधुर हो सकते हैं। दुर्गा चालीसा का पाठ करिए और क्रोध करने से बचिए। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज लापरवाह रहने से काम बिगड़ सकता है, तो सचेत रहने की आवश्यकता है। श्री काल भैरवाष्टकम का पाठ करें, किसी को रुपए पैसे आप उधार ना दें। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको घर के कामों में ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। ओम मुनि स्तुत्याय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। गरीब व्यक्ति का अनादर अपमान करने से आप बचें। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए अपने प्लान में आज आखिरी समय में कुछ महत्वपूर्ण बदलाव करने की जरूरत आपको पड़ सकती है। ओम मूषक वाहनाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और निवेश से आप बचें। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए आज अपने घर और ऑफिस के बीच संतुलन बना करके रखना आपके लिए बहुत ही आवश्यक होगा। श्री राधा कृष्ण सहस्त्रनाम स्तोत्रम का पाठ करें और निर्णय करने में बहुत जल्दीबाजी आप न दिखाएं। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आप जो भी काम करें उसके बारे में हर प्रकार की सूचना आपको एकत्रित कर लेनी चाहिए। ओम सर्व सिद्धि प्रदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और धैर्य किसी भी स्थिति में आप न खोएं। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको तनाव लेने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। ओम सर्वप्रियाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी से करें। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए जल्दीबाजी में कोई काम करने से आज आपको बचना चाहिए, अन्यथा बड़ा नुकसान आज आपके लिए हो सकता है। ओम सर्वतनयाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी को रुपए पैसे उधार देने से आप बचें। धनुराशि, धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको अपने करियर में बहुत कुछ प्राप्त करने का अवसर मिलेगा, इस अवसर को जाने मत दीजिए। ओम समाहिताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और क्रोध करने से आप बचें। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए आज का दिन आपके लिए थोड़ा उतार चढ़ाव से भरा हो सकता है। ओम सर्वसिद्धि प्रदायकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। घर आए हुए व्यक्ति को आप खाली हाथ विदा न करें। कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपकी लाइफ में कुछ बड़े बदलाव आ सकते हैं। ओम सर्वात्मकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और मांसाहार के सेवन और प्रयोग से आप बचें। मीन राशि, मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए पिछले कुछ दिनों में कुछ ऐसी परिस्थितियां बनी जिनसे आप बहुत ज़्यादा मायूस और निराश हो गए थे। आज परिस्थितियां आपके पक्ष में बनने वाली हैं। ओम सामघोष प्रियाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और बड़े बुजुर्गों का दिल आप बिल्कुल ना दुखाएं।
तो दोस्तों ये तो बात रही आज के बारह राशि की। आ, हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, और आज के महा उपाय में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आपको नौकरी ना मिल रही हो या आप जिस नौकरी में हैं उस नौकरी से आप संतुष्ट नहीं हैं, सेटिस्फाइड नहीं हैं और आप अपने लिए अच्छी नौकरी चाहते हैं, तो ऐसे में नवग्रह के टोटके आप कौन सा अपना सकते हैं जिससे आपको नौकरी मिले और रोजी रोजगार प्राप्ति के कुछ अनुभूत टोटके के साथ साथ सुंदरकांड की एक ऐसी चौपाई मैं आपको बताने जा रहा हूं जो बड़ी से बड़ी मुसीबतों का काट है। तो आइए जानते हैं क्या है ये उपाय और टोटके। अगर आप नौकरी चाहते हैं और सभी उपाय आजमा के आप थक गए हैं तो सबसे पहले किसी योग्य ज्योतिषी से आपको मिल करके, जो भी आपके आसपास हो या जिन पर आपको विश्वास हो, उनसे मिल करके आपको अपनी कुंडली दिखानी चाहिए और ये जानकारी प्राप्त करनी चाहिए कि किस ग्रह के कारण आपको रोजगार प्राप्त करने में बाधा आ रही है। उसी ग्रह के अनुसार आपको उपाय करना चाहिए, सफलता आपको अवश्य मिलेगी। तो कुछ नवग्रहों के टोटके बता रहा हूं, इसको आप ध्यान से जरूर सुनिए। सूर्य के कारण अगर आपके रोजगार में बाधा आ रही है तो रोज नियम से आपको गाय को रोटी देना, रोटी खिलाना शुरू कर देना चाहिए। काली, लाल अथवा पीली गाय को रोटी खिलाएंगे तो ज़्यादा अच्छा आपको लाभ मिल सकता है। अगर मंगल के कारण आपके रोजगार में बाधा आ रही है तो घर में बड़े बुजुर्ग, भाई बंधु, महिलाओं का सम्मान करें और मंगलवार के दिन दाहिने हाथ में चांदी की अंगूठी या फिर कड़ा धारण करें। गुड़, चने और गेहूं का दान मंगलवार को करना चाहिए। अगर चंद्रमा के कारण आपके रोजगार में बाधा आ रही है तो रात के समय में आपको दूध पीने से बचना चाहिए और प्रतिदिन रात्रि में अपने माता-पिता को स्वयं अपने हाथों से दूध ले जा करके आप दीजिए, उनको दूध पिलाइए, उनकी चरण सेवा करिए तो आपको लाभ अवश्य मिलेगा। अगर बुध, बुध ग्रह के कारण आपको रोजगार में बाधा उत्पन्न हो रही हो तो चांदी का कोई आभूषण आपको धारण करना चाहिए तथा सोना आपको खरीदना चाहिए। घर में पेड़ पौधे आपको लगा करके उनकी सेवा करनी चाहिए। रात्रि में दूध की बोतल एकांत स्थान में जमीन में आपको गाड़ना जो है ये बहुत अच्छा लाभ दे सकता है। अगर गुरु ग्रह के कारण आपको रोजगार में बाधा उत्पन्न हो रही है तो लाल गुंजा और सोने का सिक्का एक पीले कपड़े में बांध करके घर में किसी स्थान पर रख दीजिए। स्वयं सोने का आभूषण आप धारण करेंगे तो भी आपके लिए बृहस्पति मजबूत होगा और पीली गाय को अपने हाथ से गुड़ और चने आपको जरूर खिलाना चाहिए। शुक्र ग्रह के कारण अगर रोजगार में बाधा उत्पन्न हो रही है तो घर के बुजुर्ग स्त्रियों के चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद लें। इसको आप नियम अपना रोज का बना लीजिए तो आपको बहुत अच्छा फायदा मिलता है। शनि आपके रोजगार में बाधा उत्पन्न कर रहा है तो एक पात्र में तिल का तेल लेकर के उसमें अपनी परछाई देख करके किसी भिखारी को दान करें। ये उपाय शनिवार को करें तो आपको फायदा अवश्य मिलता है, जिसे हम लोग छाया दान कहते हैं। राहु के कारण आपके रोजगार में अगर बाधा उत्पन्न हो रही हो तो सौंफ, लाल गुंजा और लाल वस्त्र, इन लाल वस्त्र में सौंफ और लाल गुंजा बांध करके अपने शयन कक्ष में इसे आपको रखना चाहिए, इससे आपको फायदा अवश्य मिलता है।
केतु के कारण आपके रोजगार में अगर बाधा उत्पन्न हो रही हो तो तेल से चुपड़ी हुई रोटी गुड़ के साथ नित्य प्रति किसी कुत्ते को देंगे तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। इसके अलावा मैं आपको बताने जा रहा हूं, बड़ी से बड़ी मुसीबतों का तोड़ है सुंदरकांड की एक बहुत ही चमत्कारी चौपाई, इसको बहुत ध्यान से समझ लीजिए। दैनिक जीवन में हर इंसान कई छोटी बड़ी समस्याओं का सामना करता है। इनमें से कुछ तो पलक झपकते ही सुलझ जाती हैं, लेकिन कुछ परेशानियां लंबे समय तक इतना उलझा देती हैं कि मानसिक अशांति के कारण इंसान चैन से जी नहीं पाता। इनमें पारिवारिक, आर्थिक, शारीरिक, सामाजिक और व्यवहार और कार्यक्षेत्र से जुड़ी हुई बहुत सारी बातें शामिल होती हैं। अगर आप भी इस तरह की किसी समस्या से बुरी तरीके से उलझे हुए हैं और चाहते हैं कि जीवन शांत और सुकून भरा हो जाए, तो जीवन को साधने वाले हिंदू धर्म ग्रंथ रामायण के सुंदरकांड में हनुमान जी का स्मरण कराने वाली विशेष चौपाई बहुत ही राहत देने वाली मानी गई है। सुंदरकांड की एक ऐसी चौपाई है जो किसी भी परेशानी के वक्त मन ही मन अगर कोई व्यक्ति उच्चारित करता है, बोलता है, इसका जाप और ध्यान करता है, तो चमत्कारी तरीके से मुश्किलों से आपको छुटकारा मिल जाता है। सुंदरकांड की यह चौपाई खासकर वीर हनुमान और महाबली अंगद के स्मरण से दुख, चिंता और समस्याओं से बिखरे मन, टूटी हुई हिम्मत और हौसले को बुलंद करने वाली मानी जाती है, क्योंकि श्री हनुमान जी संकट मोचक देवता हैं, तो अंगद जो हैं वो बल, उत्साह और दृढ़ संकल्प की मूर्ति माने जाते हैं। रामायण की एक ऐसी ही छोटी सी चौपाई का नियमित मंगलवार या परेशानियों के दौरान अगर आप स्मरण करते हैं तो विश्वास का इस, अगर इसको आप मन में स्मरण करते हैं तो ये विश्वास आपके शरीर में ऐसी ऊर्जा उत्पन्न करता है कि आप अपने कष्ट से, अपने दुख से, अपनी समस्या से मुक्ति पा लेते हैं। मंगलवार या किसी भी मुश्किल के समय में सुबह स्नान करके स्वच्छ वस्त्र और मानसिक भावों के साथ श्री हनुमान जी को लाल चंदन, सिंदूर, सुगंधित पुष्प समर्पित करना चाहिए। सुगंधित धूप बत्ती लगा करके लाल आसन पर दक्षिण दिशा की ओर मुख करके यथासंभव मूंगे की माला से इस मंत्र का अगर आप जाप करते हैं तो आपको एक सौ आठ बार जाप करना है तो इसका आपको लाभ अवश्य मिलता है। यह चौपाई है, यह दोहा है, हनुमान अंगद रन गाजे, हाँक सुनत रजनीचर भाजे। ये आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। इस चौपाई के अर्थों में छुपा संदेश है कि राम रावण युद्ध में हनुमान और अंगद रूपी सद्गुणी शक्तियों के भय और आक्रमण से रजनीचर यानी राक्षस रूपी बुरी शक्तियां मैदान छोड़कर भाग गईं। व्यवहारिक जीवन में भी दुखों का नाश करने वाले रुद्र के अंश महावीर हनुमान के स्मरण से राक्षस रूपी भय, परेशानी और चिंता और बुरे भावों का अंत होता है। इसके बाद श्री हनुमान जी को यथाशक्ति मिठाई आदि का भोग लगा करके आरती और मंगल कामना अवश्य करनी चाहिए। तो हनुमान अंगद रन गाजे, हाँक सुनत रजनीचर भाजे, इसका आपको जाप और ध्यान कम से कम 108 बार और लगातार 45 दिन या 90 दिन तक अगर आप करेंगे तो किसी भी प्रकार के कष्ट, शोक, दुख से मन भारी हो रहा होगा, किसी भी तरह की परेशानी होगी, उसका निवारण तत्काल प्रभाव से मिलेगा। लेकिन पूरी श्रद्धा और पूरे विश्वास, पूरी आस्था से आपको इसका जाप करना चाहिए।
तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से संबंधित बातें, ज्ञान की बातें जो भी आपको मेरे YouTube channel से प्राप्त होती हैं, ये निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं। उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद। तो यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।